तो दोस्तों चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही टेस्टी churma की रेसिपी। ये चूरमा आप कोई भी फेस्टिवल में बना सकते हैं। चूरमा हम सबका फेवरेट होता है और विशेषकर हम भोग के लिए इसे ज़रूर बनाते हैं। तो चलिए आज मैं आपको एकदम राजस्थानी स्टाइल में चूरमा बताना बताऊंगी। इसे आप दाल बाटी चूरमा के साथ खाइए। तो मैंने आज चूरमे की रेसिपी बताई है और मैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही आपके लिए लाऊंगी दाल बाटी की रेसिपी। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं राजस्थानी चूरमा। चूरमा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल में दो बड़ी कटोरी गेहूं का आटा ले लिया है। लगभग 300 ग्राम के करीब हम यहाँ पे गेहूं का आटा लेंगे। उसमें हम डालेंगे लगभग 50 ग्राम के करीब सूजी। ये सूजी है, आप बारीक या मोटी कोई भी सूजी ले सकते हैं। और उसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। घी को मैंने यहाँ पे मेल्ट कर लिया है और इसे सभी चीज़ों को हम साफ हाथों से अच्छे से मिला लेंगे। और आटे को हमें एक बड़े बर्तन में इस तरह से डाल लेना है और उसमें अच्छे से हमें घी को मेल्ट करना है। राजस्थान की बहुत ही फेमस डिश है दाल बाटी चूरमा। तो आज मैं आपको सबसे पहले बता रही हूँ ये चूरमा, और जल्द ही मैं अपने वीडियो में लाऊंगी दाल बाटी। तो चूरमा खाने में सबका फेवरेट होता है और जब भी कुछ अच्छा सा मीठा खाने का मन करे तो आप ये चूरमा बना के हफ्ते तक रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। तो देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब मैंने यहाँ पे लिया है आधा गिलास दूध और इसे हमें दूध से गूँथना है, एकदम सख्त आटा गूँथना है हमें इसके लिए। अगर हम दूध से ही आटा गूँथते हैं तो बहुत ही टेस्टी चूरमा बनता है और चूरमा हम लंबे समय तक स्टोर करके भी रख सकते हैं, ख़राब नहीं होता। इस तरीके से मैं थोड़ा थोड़ा दूध डालती हुई एकदम सख्त आटा लगा लूँगी। देखिए मैंने एकदम से सख्त आटा लगा लिया है। चूरमा के लिए हमें इसी तरह का एकदम से सख्त आटा चाहिए, जिस तरह से हम हाथों में इस तरह से आटा लेके मुट्ठी बनाते हैं तो इसकी मुट्ठी बन जाए। और इसे मैं पाँच मिनट रेस्ट में छोड़ देती हूँ। तब तक हम घी को गैस पे गर्म होने के लिए रख देते हैं। मैंने एक कढ़ाई में देसी घी ले लिया है। देसी घी में आज हम ये चूरमा बना के तैयार करेंगे। और इधर इसे पाँच मिनट हो गया। अब इसकी हम छोटी-छोटी मुठियाँ बनाएंगे। इस तरह से हमें हाथों में थोड़ा सा आटा ले लेना है और देख सकते हैं आटा कितना सख्त है। और हमें इसे इस तरह से एक मुट्ठी का आकार देना है, इस तरह से। ये देखिए मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। इस तरह से हमें हाथों में आटे को लेना है और इसे इस तरह से मुठिया का शेप देना है। सभी मुठिया हम इस तरह से बना के रख लेंगे। ये देखिए मैंने आटे की सभी मुठियाँ यहाँ पे तैयार कर ली है। अब इसे हम घी में तलेंगे। इधर हमारा देसी घी भी बिल्कुल गर्म हो गया है और इसे हम गर्मा गर्म घी में तलेंगे। मुठिया तलने के लिए हमें एकदम हाई गर्म घी चाहिए। अगर आपको ज़्यादा गर्म घी लगता है तो आप गैस का फ्लेम नॉर्मल कर सकते हैं। और इस तरह से एक बार में जितनी मुठिया कढ़ाई में आए उतनी मुठिया आप इसमें डाल सकते हैं। और इसे हम लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे।
मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम तेज़ ही रखा है क्योंकि मुठिया डालने से इसका जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल हो गया और एकदम से तेज़ लगे तो आप बीच में इसे मीडियम कर सकते हैं फ्लेम को और इसे हम इस तरह से पलटते हुए एकदम गोल्डन ब्राउन तल लेंगे। और देखिए इस तरह से हमें इसे तल लेना है चलाते हुए। मैंने इसे मीडियम टू हाई गैस पे लगातार चलाते हुए तल लिया है और देखिए एकदम गोल्डन ब्राउन हो गए। इसे तलने में हमें पाँच से सात मिनट का समय लगा और इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। इसी तरह से हम सभी मुठिया तल के तैयार कर लेंगे। ये देखिए मुठिया अभी यहाँ पे थोड़े गर्म है तो इन्हें हम हाथों से थोड़ा सा तोड़ देते हैं और बहुत अच्छा इसमें हमने मोयन डाला है तो देखिए मुठिया हमारे बहुत सॉफ्ट बने हैं। इस तरह से हम इनके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे और इन्हें एकदम ठंडा होने देंगे। जब तक हमारा मुठिया वहाँ पे ठंडे हो रहे हैं, घी यहाँ पे बहुत गर्म हो गया है। मैंने घी का जो गैस फ्लेम है वो बंद कर दिया। मैंने कुछ यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, मैंने इस कांजू लिए हैं, किशमिश ली और कुछ नारियल लिया है सूखा। आप अपने पसंद से भी ले सकते हैं। और बस हमें कांजू को तेल में डालना है और तुरंत हमें निकाल लेना है क्योंकि यहाँ पे देसी घी जो है वो बिल्कुल गर्म है। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे बंद रखा है, हमें इसे एकदम से नहीं तलना। इसी तरह से हमें नारियल को भी डालना है और तुरंत इसे निकाल लेना है। बस दो से तीन सेकंड इस तरह से हिला देना है एक बार चम्मच से या झारे से, और इसे भी हम निकाल लेंगे। इस तरह से हम थोड़ा ड्राई फ्रूट्स घी से निकाल लेते हैं तो उनकी नमी दूर हो जाती है। आप चाहें तो बिना तले भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं चूरमा में। किशमिश को हम नहीं तलेंगे। और ये देखिए हमारे जो मुठिया थे हमने तोड़ के प्लेट में एकदम ठंडे कर लिए हैं। ठंडा करने से क्या होता है फ्रेंड, एकदम से जो चूरमा है बहुत अच्छा बनता है। अब इसे मैं एक मिक्सी ग्राइंडर में डाल दूँगी। एक बार में जितना आपके मिक्सी ग्राइंडर में आए आप उतना ही डालें, एक्स्ट्रा डालने से ऊपर का चूरमा जो है वो पीसा नहीं जाता। और देखिए मैंने दो से तीन बार चला लिया था और इस तरह से हमें एकदम इसी तरह का चूरमा, अगर इस तरह से कुछ रह जाते हैं आपको उसमें तो आप उसे निकाल के साइड कर दें। ज़्यादा देर हमें नहीं पीसना, नहीं तो एकदम बारीक चूरमा अच्छा नहीं लगेगा खाने में। और इस तरह से हमें इसे एक बड़े बाउल में डाल लेंगे। ये देखिए मैं आपको पास से दिखाऊंगी, ये कुछ टुकड़े इसमें रह गए हैं तो इसे मैं साइड कर देती हूँ। और देखिए हमें इस तरह का दरदरा चूरमा ही पीसना है फ्रेंड। ये देखिए मैंने सभी चूरमा पीस के तैयार कर लिया है और जिस तरह से सूजी होती है वैसा ही पीसी। और मैंने यहाँ पे ली है दो छोटी कटोरी चीनी, जिसे मैंने मिक्सी ग्राइंडर में पीस लिया था। हमें चीनी पाउडर लेना है यहाँ पे और इसे भी हम अपनी चूरमा में मिला देंगे। और मीठा आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो छोटी कटोरी चीनी को मिक्सी ग्राइंडर में पीस लिया था और इसे हम अच्छे से चूरमा में मिक्स कर देंगे। चम्मच से या साफ़ हाथों से भी आप इसे अच्छे से मिक्स कर सकते हैं।
देखिए जो ड्राई फ्रूट्स हमने थोड़े से फ्राई करके रखे थे वो सारे हम इसमें डाल देंगे। मैंने यहाँ पे नारियल, काजू और हमने यहाँ पे किशमिश ली थी, दो से तीन चम्मच। किशमिश को मैंने घी में फ्राई नहीं किया है और इस सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देंगे। अगर आपको कोई और ड्राई फ्रूट्स या नट्स पसंद है तो वो आप इसमें डाल सकते हैं, या आप बिना ड्राई फ्रूट्स के भी ये चूरमा खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेगा। और अब इसमें मैं डालूंगी दो बड़े चम्मच देसी घी। ड्राई फ्रूट्स डालने से क्या है ना फ्रेंड, आप चूरमा कोई भी विशेष भोग के लिए बना सकते हैं, जैसे कि अभी आप इसे हनुमान जयंती में बना सकते हैं, या श्याम बाबा की बहुत बड़ी बारस आती है, श्याम जन्म उत्सव अभी आने वाला है, उसमें भी आप ये चूरमा बना के बाबा को भोग लगा सकते हैं। इस चूरमा को आप कई तरीके से बना सकते हैं, भोग के लिए बना सकते हैं, बिना ड्राई फ्रूट्स के आप इसे दाल बाटी के साथ सर्व कर सकते हैं। और देखिए कितनी जल्दी बन के तैयार हो गया हमारा टेस्टी राजस्थानी चूरमा। तो आप ये चूरमा की रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये churma recipe कैसे लगी।